Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो हम लोग कर रहे हैं क्लास एट का चैप्टर नंबर थ्री, आधुनिक राजस्थान का निर्माण। तो जिसमें हमने बात की थी कि राजस्थान का एकीकरण जो है सात चरणों में संपन्न होता है और राजस्थान अपने आधुनिक स्वरूप में आता है एक नवंबर 1956 को। तो चलिए उन सात चरणों को देखना बहुत जरूरी है। यहाँ से प्रश्न जो है वो आपके एग्जाम में आता है। तो यहाँ पर कुछ फैक्ट जो है वो आपके एट्थ क्लास में दिए हुए हैं, उसके बाद जो है बड़ी क्लासेस में भी आपको इससे संबंधित जो है वो फैक्ट देखने को मिलेंगे। ठीक है, उसके बाद जो है चैप्टर complete हो जाएंगे जब सभी एट्थ क्लास के, तो हम इनकी क्वेश्चन आंसर सीरीज जो है वह भी स्टार्ट करेंगे। तो चलिए देखते हैं। तो ये चीज़ मैं आप लोगों को बार-बार बताती रहती हूँ कि यहाँ जो भी बच्चे चैप्टर पढ़ रहे हैं तो उनको बहुत फ़ायदा है। चैप्टर पढ़ने के बाद क्वेश्चन आंसर करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें जो है लर्न भी हो जाती है। तो आप लोग जो है भरपूर फ़ायदा जो है इसका उठाइए। यदि आप मार्केट से बुक लेकर आते हैं, ये भी मैं लाइन बार-बार बोलती हूँ, तो क्या होता है कि वो घर में रखी ही रहती है, मन नहीं लगता है उनको पढ़ने का। जब तक हमारे साथ जो है बहुत सारे बच्चे साथ में ना पढ़ रहे हों तब तक मन नहीं लगता है। ये ऐसा ही होता है जैसे कि हम स्कूल जाते थे और क्लास में बहुत सारे बच्चे हमारे साथ पढ़ते थे तो पढ़ाई में भी हमारा मन लगता था। लेकिन बड़े होकर जो है ऐसी जो है कंडीशन नहीं आ पाती है सभी बच्चों के लिए। तो जरूरी है कि यहाँ पर आप लोग यहाँ भाग लें। जब भी हम लोग चैप्टर पढ़ते हैं यहाँ पर आप लोग साथ दें। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बार-बार कहती हूँ कि ऐसे ना सोचें क्वेश्चन आंसर तो आएंगे, हम लोग चैप्टर जो है इग्नोर कर दें। चैप्टर यदि आप पूरी कहानी पढ़ लेंगे तो उससे संबंधित कोई भी प्रश्न एग्जाम में आता है, यदि आपने याद भी नहीं किया है तब भी वो ऑप्शन में यदि आते हैं तब भी आप वहां पर टिक लगा सकते हो, क्योंकि आपने वो पूरा चैप्टर ही पढ़ा हुआ है। तो इसीलिए चैप्टर भी पढ़ना जरूरी है। क्वेश्चन आंसर सीरीज वो तो बहुत ज़्यादा ही जरूरी है, जो कि आपको एग्जाम क्रैक करने में मदद करेगी, चाहे आप किसी भी कंपटीशन की तैयारी करें जहां राजस्थान का जीके पूछा जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला चरण जो है जिसमें मत्स्य संघ का निर्माण होता है और इसके गठन की तारीख 17 या 18 मार्च 1948 को है। तो 18 मार्च जो है वह आप याद रखेंगे। एकीकरण की समेकित प्रक्रिया, तो यहाँ मत्स्य संघ जो है अलवर, धौलपुर, भरतपुर और करौली, इनको मिलाकर मत्स्य संघ का निर्माण किया गया। अलवर इसकी राजधानी बना। धौलपुर के महाराजा उदय भान सिंह को राज प्रमुख व शोभाराम कुमावत को प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। ठीक है, तो ये चीज बहुत अच्छे से ध्यान में रखिएगा। पूरा पैराग्राफ जो है वही आप लोगों के लिए समझिए इंपॉर्टेंट है, हर एक लाइन इंपॉर्टेंट है।
तो ये राजस्थान का जो मैप है, इसका जो पूर्वी भाग है जिसमें अलवर, भरतपुर, धौलपुर और करौली आते हैं। तो ये नाम जो है इसको, इसका जो क्या नाम पड़ा? मत्स्य संघ पड़ा, ठीक है, ध्यान में रखें। नेक्स्ट देखिए, द्वितीय चरण जिसमें पूर्व राजस्थान या राजस्थान संघ का गठन होता है। तो ये नाम जो है ध्यान में रखें, पूर्व राजस्थान या राजस्थान संघ, दूसरा चरण। 25 मार्च 1948 को इसका गठन किया जाता है। इसमें कौन-कौन से जिलों को शामिल किया जाता है? तो इसमें देखिए, हमने जो है पूर्वी जो राजस्थान है उसके नीचे पूर्वी दक्षिणी राजस्थान जो है वह शामिल होता है। तो जिसमें क्या आ जाएंगे? बांसवाड़ा, कोटा, बूंदी, झालावाड़, टोंक, डूंगरपुर, प्रतापगढ़, किशनगढ़ व शाहपुरा रियासतों तथा कुशलगढ़ व लावा ठिकानों को मिलाकर द्वितीय चरण पूरा हुआ। तो ये सब याद रखने हैं। कोटा को राजधानी बनाया गया। तो पहले चरण में अलवर को राजधानी बनाया गया था और दूसरे चरण में कोटा को राजधानी बनाया गया। कोटा के महाराव भीम सिंह राज प्रमुख बने और गोकुल लाल असावा प्रधानमंत्री बने। तो ये सब फैक्ट जो है वो आपको एज इट इज याद रखने हैं। मैप जो है वह भी आप लोगों को माइंड में रहना चाहिए। मत्स्य संघ की बात आती है तो यहाँ पर यदि जिले भूल जाते हैं तो आपने मैप याद किया है तो आपको ध्यान में आ जाएगा कि हमने पूर्वी राजस्थान की बात की थी मत्स्य संघ में। उसके बाद उसके नीचे जब आते हैं तो यहाँ पर जितने जिले हैं वह भी शामिल हुए, किसमें? पूर्वी राजस्थान में। तृतीय जो चरण है संयुक्त राजस्थान, जिसका गठन 18 अप्रैल 1948 को किया गया था। तो पहला चरण जो है जिसका गठन कब किया गया था? 18 मार्च को, ठीक है, 18 अप्रैल नहीं, 18 मार्च 1948। और तृतीय चरण 18 अप्रैल 1948। संयुक्त राजस्थान में उदयपुर यानी मेवाड़ का विलय कर दिया जाता है। तो यहाँ पर क्या होता है कि संयुक्त राजस्थान को जो द्वितीय चरण था उसमें शामिल कर लिया जाता है। मेवाड़ के भूपाल सिंह राज प्रमुख तथा माणिक्यलाल वर्मा प्रधानमंत्री नियुक्त हुए। पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस विलय का उद्घाटन किया। तो तीसरा चरण मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें जो प्रधानमंत्री हैं कौन है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। तो ये उद्घाटन करते हैं संयुक्त राजस्थान का। यहाँ पर भी मैप जो है वो देख लीजिए कि जो पूर्वी राजस्थान था उसमें मेवाड़ जो है उसका विलय कर दिया गया, ठीक है।
चतुर्थ चरण वृहद राजस्थान का 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को इसका गठन होता है, जिसमें जो अभी हमने देखा संयुक्त राजस्थान, उसमें जितने भी बड़े बड़े ज़िले थे, जयपुर, जोधपुर, बीकानेर, जैसलमेर, इनका विलय हुआ। तो इतने बड़े बड़े जिलों को शामिल किया गया। राजस्थान का स्थापना दिवस भी 30 मार्च को मनाया जाता है, तो ये भी ध्यान में रखना है। जयपुर के मान सिंह द्वितीय राज प्रमुख बनते हैं और हीरालाल शास्त्री जो है वो प्रधानमंत्री बनते हैं तथा महाराजा भूपाल सिंह महाराज प्रमुख नियुक्त होते हैं और सरदार वल्लभ भाई पटेल ने वृहद राजस्थान का उद्घाटन किया। तो ध्यान दें कि जो वृहद राजस्थान है उसमें जो उद्घाटन कौन कर रहे हैं, यहाँ उद्घाटन सरदार वल्लभ भाई पटेल के द्वारा किया गया। और संयुक्त राजस्थान जो तीसरा चरण था उसमें पंडित जवाहरलाल जो नेहरू थे, पंडित जवाहरलाल नेहरू, उनके द्वारा उद्घाटन किया गया था। तो मैप बिल्कुल देखिए कैसे चल रहा है, हम इसी तरीके से चल रहे हैं कि सबसे पहले जो है मत्स्य संघ का निर्माण हुआ, उसके बाद हम थोड़ा सा नीचे आए पूर्वी राजस्थान, फिर हमने उदयपुर को शामिल किया, संयुक्त राजस्थान बना, फिर हमने वृहद राजस्थान जो है उसका निर्माण होता है, जिसमें जितने भी बड़े-बड़े जो भी जिले थे वो सभी जो है वो शामिल कर लिए जाते हैं। ठीक है, थोड़ा इस तरीके से सीक्वेंस में याद रखें तो ये हमेशा के लिए ध्यान में रहेंगे। उसके बाद देखिए पंचम चरण संयुक्त वृहत राजस्थान 15 मई उन्नीस सौ उनचास को यहाँ पर जो चौथा चरण था वृहद राजस्थान, तो इसमें मत्स्य संघ का नीमराना ठिकाना सहित विलय हुआ। तो यहाँ मत्स्य संघ जो है वह शामिल किया गया, साथ में नीमराना ठिकाना जो है यह भी, इसका भी विलय जो है हो जाता है संयुक्त वृहत राजस्थान में। फिर देखिए छठवां चरण जिसमें राजस्थान संघ का निर्माण होता है। ठीक है, राजस्थान संघ का निर्माण जो है वह कौन से चरण में होता है? षष्ठम चरण में होता है, 26 जनवरी 1950 को। तो यहाँ पर सिरोही जो है उसको शामिल कर लिया जाता है। इसके अलावा देलवाड़ा और आबू क्षेत्र को छोड़ दिया जाता है। तो ये दोनों पॉइंट आप ध्यान में रखेंगे। अंतिम चरण है सातवां चरण, जिसमें वर्तमान राजस्थान का स्वरूप जो है सामने आता है और एकीकरण की प्रक्रिया जो है वह भी पूरी हो जाती है और आधुनिक स्वरूप जो है राजस्थान का यहाँ हमें देखने को मिलता है, जिसमें सात चरणों से होकर इसको गुजरना पड़ा था। तो 1 नवंबर 1956 को प्रक्रिया पूरी होती है। राजस्थान में आबू देलवाड़ा जो हमने छठवें चरण में छोड़ दिया था, इसको भी शामिल किया जाता है। सातवें चरण में अजमेर मेरवाड़ा जो केंद्र शासित प्रदेश था, इसे भी शामिल किया जाता है। मध्य प्रदेश का मंदसौर के सुनेल टप्पा क्षेत्र जो है, इसको भी शामिल करते हैं।
और एकीकरण की प्रक्रिया जो है पूरी हो जाती है। झालावाड़ का जो सिरोंज क्षेत्र है ये मध्य प्रदेश को सौंप दिया जाता है। तो ये पूरे पॉइंट जो हैं वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। तो देखिए मैप जो है इस तरीके से बिल्कुल हमें सामने दिखाई देता है, जिसमें सात चरणों में सारे जिले जो हैं वो शामिल कर लिए जाते हैं। राजस्थान का स्थापना दिवस 30 मार्च को मनाया जाता है। तो ध्यान में रखना है कि 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को चौथे चरण से ही हम लोग मनाते हैं राजस्थान का स्थापना दिवस। तो ये चैप्टर जो है वो आपका complete होता है। राजस्थान के राजनीतिक मानचित्र में इन जिलों को इंगित कीजिए, जैसलमेर, अजमेर, जयपुर और जोधपुर। तो यदि आप rajasthan GK की तैयारी कर रहे हो, सबसे पहले तो आपको चाहे history पढ़ो, polity पढ़ो, चाहे geography पढ़ो, मैप जो है वो आपको याद ही होना चाहिए। तो जैसलमेर जो है वो आपको यहाँ पर पश्चिमी साइड में यहाँ पर है जिला। अजमेर जो है ये आपको यहाँ पर अजमेर, उसके बाद जो है कौन सा जिला है, जयपुर, ठीक है। तो जयपुर जो है वो आपको कहाँ मिलेगा, यहाँ अजमेर के यहाँ इस साइड ऊपर की साइड जो है वो अजमेर जिला है। वहीं पर जोधपुर जिला जो है वह कहाँ पर है, तो जैसलमेर के पूर्वी साइड में हम चलते हैं तो यहाँ पर आपको क्या मिलता है, जोधपुर जिला। तो ऐसे मैप जो है जिले वाइज जो है वो आपको याद ही रहने चाहिए। 33 जिलों के नाम और इनकी जो स्थिति है कि ये कहाँ पर हैं, तो ये सभी ध्यान में रख होने चाहिए आपको, ठीक है। चलिए महत्वपूर्ण शब्दावली देख लेते हैं। एकीकरण, हम बार-बार ये शब्द देख रहे थे, एकीकरण। तो एकीकरण का क्या अर्थ है, जोड़ने या एक करने की प्रक्रिया। उसके बाद वृहद का क्या अर्थ है, वृहद यानी बड़ा या विशाल। तो चलिए चैप्टर complete हुआ, अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं कौन सा महत्वपूर्ण है। संयुक्त वृहत राजस्थान में कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं था? तो कौन सा क्षेत्र शामिल नहीं था संयुक्त वृहत राजस्थान में? तो मैंने आपको बताया कि जो भी आप लोगों ने चरण देखे तो उनमें आप लोगों को जिले जो है वो अच्छे से ध्यान रखने हैं। तो यहाँ जोधपुर, कोटा, किशनगढ़, अजमेर, मेरवाड़ा, तो कौन सा क्षेत्र जो है यहाँ पर शामिल नहीं किया गया था? तो ध्यान रखिए कि जो अजमेर मेरवाड़ा है वह हमने कहाँ देखा था? अजमेर मेरवाड़ा जो क्षेत्र को लास्ट में जो सातवां चरण था उसमें शामिल किया गया था, ठीक है, अजमेर मेरवाड़ा को। संयुक्त राजस्थान के राज प्रमुख थे। संयुक्त राजस्थान के राज प्रमुख कौन थे? गोकुल लाल असावा, भूपाल सिंह, मान सिंह द्वितीय या हीरालाल शास्त्री। तो सोचिए फटाफट से, बिल्कुल अभी हमने ये चैप्टर पढ़ा है, थोड़ा बहुत आप लोगों को ध्यान में रहना चाहिए कि संयुक्त राजस्थान जो है उसमें राज प्रमुख कौन थे। तो यहाँ पर जो मेवाड़ के जो राजा थे भूपाल सिंह, इनको राज प्रमुख बनाया गया था, ठीक है। रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। राजस्थान एकीकरण की प्रक्रिया डैश के प्रयासों से आगे बढ़ी। तो किसके प्रयासों से आगे बढ़ी थी? तो यह सरदार वल्लभ भाई पटेल के प्रयासों से आगे बढ़ी थी। और देखिए हमने जो लॉर्ड लिन लिथगो, इनका नाम भी पढ़ा था। तो सोचिए हमने इनका नाम जो है वो कहाँ पढ़ा था। हर पॉइंट जो है वो आपका एक क्वेश्चन जो है क्रिएट करता है। तो ये वही व्यक्ति हैं जो वायसराय थे, लॉर्ड लिन लिथगो। तो इनका जो है ऑर्डर पास हुआ था जब राजस्थान का एकीकरण जो है यहाँ प्रारंभ होता है, ठीक है। इन्होंने ही आदेश दिया था और फिर प्रक्रिया प्रारंभ हुई थी। राजस्थान दिवस डैश को मनाया जाता है। तो अभी मैंने आपको बताया था 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास राजस्थान दिवस जो है वो मनाते हैं 30 मार्च को। अति लघुत्तरात्मक प्रश्न, एकीकरण से पूर्व राजस्थान के केंद्र शासित प्रदेश का नाम लिखिए। तो कौन सा था केंद्र शासित प्रदेश? एक था, और वो कौन सा था? अजमेर मेरवाड़ा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान एकीकरण कितने चरणों में संपन्न हुआ? तो सात चरणों में संपन्न हुआ। लघु उत्तरात्मक प्रश्न जो है इनको भी देख लें फटाफट। राजस्थान एकीकरण से पूर्व की किन्हीं चार प्रमुख रियासतों के नाम बताइए। तो बहुत सारी जो है रियासतें थी उस वक्त, कौन-कौन सी थी? जहां हम देखते हैं बड़ी-बड़ी रियासतों की बात करें तो जयपुर रियासत, जोधपुर रियासत, बीकानेर रियासत, ठीक है, उदयपुर रियासत, ये सभी रियासतें थी। मत्स्य संघ में कौन-कौन सी रियासतें शामिल थी, तो उनके नाम बताइए। तो ये तो बहुत ही आसान है याद रखना, जिसमें हम मत्स्य संघ की बात करते हैं तो पूर्वी राजस्थान ध्यान में रहना चाहिए, जिसमें ए बी सी डी यानी कि अलवर, भरतपुर, करौली और धौलपुर, ठीक है, ए बी सी डी ऐसे याद भी रख सकते हैं। राजस्थान के एकीकरण के सात चरणों का चार्ट बनाकर कक्षा कक्ष में प्रदर्शित कीजिए। तो ये थोड़ा बच्चों के लिए है, आठवीं क्लास के बच्चों को ये कार्य जो है वह टीचर के द्वारा दिया जाता है। तो यहाँ चैप्टर complete होता है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है, हर पॉइंट जो है इसका महत्वपूर्ण है, याद रखना है, ध्यान में रखना है। बिल्कुल नहीं सोचना है कि हमने तो चैप्टर पूरा पढ़ लिया है, हम इसके पीछे के क्वेश्चन आंसर नहीं देखेंगे। ध्यान में रखिए कि एग्जामिनर जो है कैसे क्वेश्चन पेपर बनाता है। क्वेश्चन पेपर जो है इस तरीके से बनाए जाते हैं कि उस चैप्टर में से कुछ भी पूछा जा सकता है। यहाँ तक कि यहाँ पर देखिए अभ्यास प्रश्न जो है वो दिए हुए हैं, यही उठा के पूछ लेगा। राजस्थान एकीकरण की प्रक्रिया डैश के प्रयासों से आगे बढ़ी। अब यहाँ आपने सरदार वल्लभ भाई पटेल का नाम भी सुना था, जवाहरलाल नेहरू का भी सुना था, लॉर्ड लिथगो का भी सुना था। तो जिसने तो चैप्टर पढ़ा है अच्छे से वो तो फटाफट लगाएंगे आंसर सरदार वल्लभ भाई पटेल को। और कई लोग जो हैं यहाँ जवाहरलाल नेहरू को, हीरा लाल शास्त्री को, ठीक है, उनको टिक भी कर सकते हैं क्योंकि उन्होंने यहाँ पर इन नामों को सुना था।
तो ऐसा नहीं करना है, चैप्टर जो है वो बहुत अच्छे से क्लियर करते हुए चलना है। पूरा चैप्टर पढ़ लेते हैं तो हमें वो चीज़ें बहुत दिनों तक याद रहती हैं। हमारे तीन चैप्टर जो हैं एट्थ क्लास के पूरे होते हैं। तो नेक्स्ट जो है चैप्टर चैप्टर फोर हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जो कि राजस्थान में जनसंख्या से संबंधित तो होगा। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.